हेलो बच्चों, क्या हाल है आप सबके। मैं आशीष सिंह, आपका साइंस टीचर। आज मैं आपको अपने इस पार्ट वन में, जो कि हमारे बायोलॉजी का फर्स्ट चैप्टर होगा, लाइफ प्रोसेस, इसके अंदर लेके चल रहे हैं, इसके बारे में आपको हम पढ़ाने जा रहे हैं। तो welcome to Dikshansh EduTech once again. And आज हम लोग पढ़ेंगे अपने इस बायोलॉजी के अपने फर्स्ट चैप्टर को स्टार्ट करेंगे और ऐसे करके हम लोग अपने पूरे बायोलॉजी के सिलेबस को ख़त्म करेंगे, ठीक है। तो आज हम लोग का अपना फर्स्ट चैप्टर जो होने जा रहा है वो है लाइफ प्रोसेसेस, ठीक है, या लाइफ प्रोसेस या लाइफ प्रोसेसेस, और ये हमारे बायोलॉजी का हमारा फर्स्ट चैप्टर होगा, ठीक है। तो सबसे पहले चैप्टर को रखते हैं थोड़ा साइड में, चैप्टर पे हम लोग बाद में आएंगे, बहुत कुछ हमको बेसिक जानना होगा। आज आप लोग साइंस में फिजिक्स पढ़ रहे हो, साइंस में आप लोग केमिस्ट्री पढ़ रहे हो, सब कुछ पढ़ रहे हो, ठीक है। लेकिन आज हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं अपने इस बायोलॉजी के सेक्शन को, और आप सभी लोग जानते हैं कि ये बायोलॉजी का सेक्शन जो अपने में खुद एक दो तरह के सेक्शन को कंटेन किए रखता है, पहला बॉटनी और दूसरा जूलॉजी। तो आज हम लोग इस बायो को स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हम समझेंगे कि बायोलॉजी का मतलब क्या होता है, ठीक है। बायोलॉजी का मतलब जो है ये क्या होता है, बायोलॉजी हम लोग क्यों पढ़ते हैं, बायोलॉजी के अंदर हम लोग क्या पढ़ते हैं। तो बायोलॉजी जो शब्द है ये आपके दो वर्ड से मिलके बना है, पहला हो गया बायो और दूसरा हो गया लोगस। तो बायो, बायो का मतलब होता है लाइफ, बायो का मतलब क्या होता है लाइफ, लोगस का मतलब होता है स्टडी, लोगस का मतलब क्या होता है स्टडी। यानी कि बायोलॉजी बेसिकली आपका एक ऐसा साइंस है जिस साइंस में हम अपने लिविंग ऑर्गेनिजम्स या किसी ऑर्गेनिजम्स के लाइफ के बारे में, उसके जीवन के बारे में क्या करते हैं, स्टडी करते हैं। तो बायोलॉजी बेसिकली आपके उस साइंस को रिलेट करता है जिसमें हम लोग अपने छोटे से छोटे, बड़े से बड़े किसी प्रकार के जो हमारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनके लाइफ के बारे में, उनके जीवन के बारे में हम क्या करते हैं, अध्ययन करते हैं, पढ़ाई करते हैं, स्टडी करते हैं। इस सेक्शन को हम लोग क्या बोलेंगे, बायोलॉजी बोलेंगे। ये हमारे साइंस का एक आपका बिल्कुल, अ, समझिए तो लाइफ से रिलेटेड आपका अलग एक सेक्शन ही होता है जिसमें हम लोग अपने बहुत सारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स के जीवन के बारे में पढ़ाई करते हैं। बहुत सारे, अ, चैप्टर को आप लोग पढ़ के भी आए हो, सिक्स में, सेवन में, एट में, ठीक है, नाइन्थ में बहुत सारे चैप्टर को पढ़ के आए हो। आज क्लास टेंथ तक पहुंच गए हो। यहाँ पे आपको साइंस को जो है, बायोलॉजी को जो स्टार्ट करना है और आपका फर्स्ट चैप्टर जो मिला है वो मिला है आपका लाइफ प्रोसेस, ठीक है, लाइफ प्रोसेस। तो इस लाइफ प्रोसेस के कंसेप्ट को हम स्टार्ट करने से पहले कुछ बातें जो कि इस लाइफ प्रोसेस, अ, की बातें करने के लिए ज़रूरी है वो आपको हम पहले बता दें कि सबसे पहले हमारे आसपास जो थिंग्स होते हैं, थिंग्स, ये थिंग्स जो हैं वो कितने प्रकार के होते हैं आप सब, आप सभी लोग जानते हैं। पहला होता है लिविंग थिंग्स, ठीक है, और दूसरा होता है नॉन लिविंग थिंग्स। ठीक है, पहला हो गया लिविंग थिंग्स और दूसरा हो, हो सकता है कि जब हम ये पढ़ा रहे हो तो ये बहुत सारे बच्चों को पता हो, लेकिन फिर भी एक शॉर्ट रिव्यू जो है वो अपने चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले ज़रूरी होता है। तो पहला हो गया लिविंग थिंग्स और दूसरा हो गया non living things. Living things यानी कि आपके वैसे थिंग्स जिनके पास जीवन हो, जीवन होने के चलते वो बहुत सारे प्रोसेस को करते हों, बहुत सारे डिफरेंट कैरेक्टरिस्टिक्स को दिखाते हों, बहुत सारे अपने अंदर एडेप्टेशन को रखते हों, बहुत सारे अपने अंदर स्पेशल स्ट्रक्चर्स को रखते हों फॉर द अलग अलग फंक्शन के लिए। तो इस तरह के लिविंग, इस तरह के थिंग्स को हम लोग क्या बोलेंगे, लिविंग थिंग्स बोलेंगे। अब वैसे थिंग्स जिनके अंदर आपका कोई जीवन ना हो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, नॉन लिविंग थिंग्स बोलेंगे। लिविंग थिंग्स के बहुत सारे आपके प्रॉपर्टीज होते हैं, आपके तो जबान पे ही रटाया होगा कि living things can move, living things can grow, living things can reproduce, living things can eat food, है ना, बहुत कुछ आपका लिविंग थिंग्स के बारे में, और सब में not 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 लगा दो तो वो क्या बन जाता है, आपका नॉन लिविंग थिंग्स का कैरेक्टरिस्टिक्स बन जाता है, नॉन लिविंग थिंग्स का प्रॉपर्टीज जो है वो बन जाता है। तो ये लिविंग थिंग्स और नॉन लिविंग थिंग्स के बारे में आपने समझा कि ये लिविंग थिंग्स क्या होते हैं और आपका नॉन लिविंग थिंग्स क्या होता है। उसी प्रकार आपको ये भी समझना है कि हम जो हमारा बॉडी जो है या किसी भी लिविंग थिंग्स का जो बॉडी है ये एक एलिमेंट्री पार्टिकल से मिलके बना है, आपका एक बेसिक पार्टिकल से मिलके बना है, आपका एक फंक्शनल यूनिट से मिलके बना है, स्ट्रक्चरल यूनिट से मिलके बना है, and that unit is called cell. उस यूनिट को हम लोग क्या कहते हैं, सेल कहते हैं। और सेल के नंबर के बेसिस पे हमारा जो ऑर्गेनिजम्स होता है वो दो प्रकार में डिवाइड होता है, दो टाइप में डिवाइड होता है। पहला होता है यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स और दूसरा होता है मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स। यूनिसेलुलर और मल्टी सेलुलर। यूनिसेलुलर यानी कि वैसे ऑर्गेनिजम्स जो हमारे जो इनके बॉडी के अंदर एक ही सेल हो और वो अपने बॉडी के जितने भी प्रोसेस हैं उसी सेल से क्या करते हो, परफॉर्म करते हो। मल्टी सेलुलर यानी कि ऐसे ऑर्गेनिजम्स जिनके बॉडी में एक से ज़्यादा सेल, लाखों करोड़ों करोड़ों की संख्या में, अरबों की संख्या में सेल हो, उनको हम क्या बोलेंगे, मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स के नाम से जानेंगे। तो ये हमारा हो गया लिविंग थिंग्स और ये हो गया आपका नॉन लिविंग थिंग्स, यानी कि हम अपने अभी बेसिक्स को ही स्टार्ट कर रहे हैं, लिविंग थिंग्स को और नॉन लिविंग थिंग्स के बारे में हमने पढ़ा। अब हमको ये जानना है कि आप जो चैप्टर पढ़ने जा रहे हो Life Processes, ठीक है, इस Life Processes चैप्टर में आपको कौन-कौन से टॉपिक को पढ़ना है, यानी कि हम आपको अब एक कंटेंट बताने जा रहे हैं, आपको हम ओवरव्यू देने जा रहे हैं कि किस किस टॉपिक को हम लोग अपने इस Life Processes में पढ़ेंगे, ठीक है। तो सबसे पहला तो हम लोग पढ़ेंगे कि हमारा Life Processes होता क्या है, इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे कि Life Processes हम लोग कहते किसको हैं, ठीक है। उसके बाद हम लोग अपने Life Processes के डिफरेंट डिफरेंट प्रोसेस को इंडिविजुअल तरीके से पढ़ाई करेंगे कि Life Processes में हमारे कौन-कौन से प्रोसेस आते हैं, जिनमें सबसे पहले हम बात करेंगे न्यूट्रिशन के बारे में, ठीक है। न्यूट्रिशन के बारे में बात करेंगे। अब न्यूट्रिशन का बात करेंगे तो न्यूट्रिशन के दो टाइप होते हैं, आप सभी को पता है कौन-कौन से, ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन और दूसरा हो गया आपका heterotrophic nutrition. Autotrophic nutrition and heterotrophic nutrition. फिर हम लोग बात करेंगे अपने ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन में फोटोसिंथेसिस के बारे में, फोटोसिंथेसिस के बारे में बात करेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद हम लोग हेटेरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन के भी बहुत सारे टाइप्स के बारे में बात करेंगे कि हेटेरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन का कौन-कौन से टाइप होता है। तो बेसिकली हेटेरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन के आपको इस चैप्टर में जो है तीन तरह के टाइप्स के बारे में पढ़ना है। पहला आपको पढ़ना है सेप्रोट्रॉफिक न्यूट्रिशन, सेप्रोट्रॉफिक न्यूट्रिशन, दूसरा पढ़ना है पैरासाइटिक न्यूट्रिशन, पैरासाइटिक न्यूट्रिशन, और तीसरा पढ़ना है आपको होलोजोइक न्यूट्रिशन, होलोजोइक न्यूट्रिशन, ठीक है। उसके बाद हम लोग पढ़ाई करेंगे अपने न्यूट्रिशन इन प्लांट्स के बारे में, ठीक है, न्यूट्रिशन इन प्लांट्स के बारे में। फिर हम लोग बात करेंगे न्यूट्रिशन इन एनिमल्स के बारे में, न्यूट्रिशन इन एनिमल्स जिसमें हम लोग अपने ingestion, digestion, absorption, assimilation, egestion के सारे प्रोसेस को समझेंगे। उसके बाद हम लोग बात करेंगे रेस्पिरेशन के बारे में, रेस्पिरेशन इन प्लांट्स, ठीक है। और फिर हम लोग बात करेंगे रेस्पिरेशन इन एनिमल्स, और इस एनिमल्स में जब हम लोग रेस्पिरेशन पढ़ेंगे तो इसी में हम लोग अपने लंग्स के सिस्टम को, लंग्स को पढ़ेंगे, अपने विंड पाइप को पढ़ेंगे, ब्रोंकस को पढ़ेंगे, ब्रोंकिट्स को पढ़ेंगे, ये सब कुछ हम लोग अपने रेस्पिरेशन में पढ़ेंगे, ठीक है। उसके बाद हम लोग रेस्पिरेशन के बाद आएंगे अपने ट्रांसपोर्टेशन एंड सर्कुलेशन पे। ट्रांसपोर्टेशन में जिसमें हम लोग अपने हार्ट के बारे में पढ़ेंगे, ब्लड के बारे में पढ़ेंगे, ब्लड के आपके वेसल्स के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। रेस्पिरेशन जब हम पढ़ेंगे तो इसमें हम लोग अपने रेस्पिरेशन के टाइप्स के बारे में पढ़ेंगे, aerobic respiration and anaerobic respiration. कोई भी टॉपिक अपने इस चैप्टर में हम लोग छोड़ने नहीं जा रहे हैं, बहुत लंबा चैप्टर होने जाएगा, बहुत अच्छे से पढ़ेंगे, ज़्यादा इसके पार्ट बनेंगे, कोई टेंशन की बात नहीं है, लेकिन हम लोग इसके ईच एंड एवरी पॉइंट को क्लियर करते हुए आगे बढ़ेंगे। तो ट्रांसपोर्टेशन में हम लोग अपने हार्ट को पढ़ लेंगे, अपने ब्लड को पढ़ लेंगे, ठीक है। उसके बाद हम लोग अपने एक्सक्रेशन को पढ़ेंगे, ठीक है।
एक्सक्रेशन को पढ़ने के बाद हम लोग किडनी को पढ़ेंगे, किडनी का रोल क्या है, ठीक है, आर्टिफिशियल किडनी के बारे में पढ़ेंगे, इसको हम लोग डायलिसिस का प्रोसेस भी कहते हैं। ये सब चीज़ें हम लोग इस चैप्टर में पढ़ने जा रहे हैं, या जितने भी हमारे पार्ट बनेंगे उसमें ये सारे टॉपिक को हम लोग कवर करेंगे। ये तो बहुत आपको शॉर्ट में हम लिखे हैं, इसके भी बहुत सारे सब टॉपिक्स बनेंगे और उन सारे टॉपिक्स और सब टॉपिक्स को बहुत ही अच्छे तरीके से, बहुत ही बेहतरीन तरीके से हम लोग पढ़ाई करना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो आइए हम आपको सबसे पहले आज की टॉपिक पे लेकर चलते हैं कि what are life processes. Life processes जो है ये होता क्या है, एक्चुअल में लाइफ प्रोसेस जो है ये क्या होता है। तो देखिए, आ, कोई भी लिविंग थिंग्स अगर अपने अस्तित्व को बनाए रखा है, अपने एग्जिस्टेंस को बनाए रखा है, यानी कि जी रहा है, सर्वाइव कर रहा है, तो वो तभी जी रहा है, वो तभी सर्वाइव कर रहा है जब उसकी बॉडी के अंदर कुछ प्रोसेस आपके कंटिन्यू हो रहे हैं। अगर वो प्रोसेस होना बंद हो जाए तो उसका जीना भी क्या हो जाएगा, बंद हो जाएगा, उसका सर्वाइव करना क्या हो जाएगा, बंद हो जाएगा। तो कुछ ऐसे आपके बेसिक्स फंक्शन होते हैं आपके बॉडी के द्वारा किए जाते हैं या बॉडी के अंदर होते हैं, जिससे आपका लाइफ जो है इस पृथ्वी पे, इस अर्थ पे आपका लाइफ जो है वो मेंटेन रहता है, इस अर्थ पे आपका लाइफ जो है वो एग्जिस्ट करता है। उसी सारे बेसिक फंक्शंस के द्वारा जो आपकी बॉडी के अंदर या बॉडी के द्वारा किया जा रहा है, and that basic functions are called life processes. उसी सारे बेसिक फंक्शन को हम क्या कहते हैं, Life Processes के नाम से जानते हैं। अब ये Life Processes जो है आपके बहुत तरीके के होते हैं, ठीक है, बहुत सारे तरीके के होते हैं। सबसे पहला आपका लाइफ प्रोसेस में आएगा कौन सा, न्यूट्रिशन। सबसे पहला जो आपका लाइफ प्रोसेस होगा ये कौन सा होगा, न्यूट्रिशन, ठीक है। अब न्यूट्रिशन आपका हम लोग इन प्लांट्स भी पढ़ेंगे और फिर हम लोग न्यूट्रिशन जो है इन एनिमल्स भी पढ़ेंगे। सबसे पहला आपका प्रोसेस क्या आएगा, न्यूट्रिशन। दूसरा आपका आएगा ट्रांसपोर्ट, यानी कि ट्रांसपोर्टेशन, ट्रांसपोर्टेशन, ठीक है, या एक्सक्रेशन, ट्रांसपोर्टेशन और एक्सक्रेशन। इसी ट्रांसपोर्टेशन में हम लोग अपने सर्कुलेशन को भी पढ़ेंगे, ठीक है। तीसरा आपका आता है control and coordination, control and coordination, ठीक है। फिर आपका ग्रोथ, फिर movement and reproduction, movement and reproduction. ये सारे आपके बेसिक फंक्शन जो हैं, अगर इसमें से कुछ भी बंद हुआ तो हमारा जीवन रुक जाएगा, हमारा जीवन बंद हो जाएगा, हम जो जीना छोड़ देंगे। ये बहुत, ये ऐसे आपके बेसिक फंक्शन है जिनके होने से ही हम लोग अपने जीवन के अस्तित्व को क्या करते हैं, कंटिन्यू करते हैं, हम लोग जी पाते हैं, धरती पे हम लोग रह पाते हैं, ठीक है। अब ये न्यूट्रिशन, न्यूट्रिशन नहीं होगा तो हम लोग खाना नहीं खाएंगे, खाना नहीं खाएंगे, खाना नहीं पचेगा, खाना नहीं पचेगा, एनर्जी नहीं मिलेगा, एनर्जी नहीं मिलेगा तो हम किसी तरह का कोई काम नहीं कर सकते हैं, ना कोई फिजिकल काम कर सकते हैं, ना कोई आपका मेंटली काम कर सकते हो, ना कोई आप इमोशनली कुछ सोच सकते हो, कुछ भी अच्छा नहीं लगेगा, सब आपका डैमेज हो जाएगा, ठीक है। आप किसी तरह का कोई काम नहीं कर सकते हो। फिर है ट्रांसपोर्टेशन, ट्रांसपोर्ट आपने खाना खा भी लिया, फिर उस खाना को जहां ले जाना है, उस ऑक्सीजन को जहां ले जाना है, या कार्बन डाइऑक्साइड को जहां से फिर दोबारा वापस लेके लंग्स तक लेके आना है, ये सब कुछ क्या होता है आपके ट्रांसपोर्टेशन पे डिपेंड करता है। तो आपका इंजेशन, अगर न्यूट्रिशन हो रहा है, ट्रांसपोर्टेशन नहीं होगा तो उस खाने से कोई फायदा नहीं है। वो आपका जिस जगह उसको जाना है, जहां जाके उसको एनर्जी देना है, जहां जाके उसको एनर्जी बनाना है, वहां पे काम होगा ही नहीं। तो ट्रांसपोर्टेशन का भी प्रोसेस बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर है एक्सक्रेशन, ठीक है। एक्सक्रेशन, अगर आपने खाना खा लिया, ट्रांसपोर्टेशन भी हो गया, लेकिन आपकी बॉडी में जो आपके toxic substances, waste substances produce हो गए हैं, वो आपके बॉडी से अगर बाहर ना निकले तो आपके बॉडी में वो फैलेगा, और फैलेगा तो फिर आपको क्षति पहुंचाएगा। तो एक्सक्रेशन भी बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है। ये इतना ज्यादा जरूरी है कि डॉक्टर जो है, अगर किसी बहुत ही बहुत ही सीरियस कोई मरीज है तो उसका अगर एक्सक्रेशन सही है तो डॉक्टर को ये बिलीव होता है कि हाँ हम इसको बचा लेंगे, या ये बच जाएगा, या इसका कंडीशन सही हो सकता है। एक्सक्रेशन पे डॉक्टर बहुत ज़्यादा विश्वास करते हैं कि इसका एक्सक्रेशन जो है वो हो रहा है कि नहीं, इसके बॉडी से वेस्ट मटेरियल बाहर निकल रहे हैं कि नहीं निकले, इसके ऊपर डॉक्टर बहुत विश्वास करते हैं। क्योंकि एक्सक्रेशन जिस मरीज का सही रहता है, ऐसा माना जाता है उस मरीज का बहुत सारा ऑर्गन सही से काम कर रहा है, आपका कुछ ही जगह प्रॉब्लम है, ठीक है। फिर हम बात करेंगे अपने कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन को। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट आपका प्रोसेस है, इसलिए इंपॉर्टेंट प्रोसेस है क्योंकि किसी लिविंग ऑर्गेनिज्म के आसपास जो भी बदलाव हो रहा है, जो भी चेंजेज हो रहा है, उस चेंजेज के अकॉर्डिंग लिविंग ऑर्गेनिज्म कैसे रिएक्ट कर रहे हैं, कैसे अपने आप को उस चेंजेज के अकॉर्डिंग सर्वाइव कर रहे हैं, this process is called control and coordination. इसी प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन कहते हैं। ये इतना इंपॉर्टेंट आपका प्रोसेस है कि इस पूरे प्रोसेस पे हमको एक पूरा कंप्लीट चैप्टर पढ़ना है अपने टेंथ में, जिस चैप्टर का नाम ही होगा कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन, ठीक है। तो एक लिविंग ऑर्गेनिज्म के आसपास, उसके एनवायरनमेंट में, उसके आपके सराउंडिंग में जो भी बदलाव होता है, जो भी चेंजेज होते हैं, उस चेंजेज के अकॉर्डिंग वो लिविंग ऑर्गेनिज्म कैसे रिएक्ट करता है, कैसे उस चेंजेज के अकॉर्डिंग अपने आप को सर्वाइव करता है, उसमें हम लोग उसके उस प्रोसेस को हम लोग क्या कहेंगे, कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन कहेंगे। फिर आता है ग्रोथ, कि लिविंग ऑर्गेनिजम्स के अंदर जो है वो ग्रोथ नहीं होगा तो फिर ये लिविंग ऑर्गेनिज्म अपने आप को अच्छे तरीके से जी नहीं पाएंगे, अपने लिविंग, अपने अस्तित्व को, अपने जीवन के अस्तित्व को ये आपका कंटिन्यू नहीं कर पाएंगे। फिर है कि लिविंग थिंग्स के अंदर मूवमेंट जरूरी है, रिप्रोडक्शन जरूरी है, क्योंकि रिप्रोडक्शन, रिप्रोडक्शन आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोसेस है। इसलिए इंपॉर्टेंट प्रोसेस है क्योंकि अगर रिप्रोडक्शन ना रहे तो एक, अ, जाति का, एक लिविंग थिंग्स के स्पेसीज का, ठीक है, जो आपका एग्जिस्टेंस है, जो अस्तित्व है इस धरती पे, वो कंटिन्यू नहीं हो पाएगा, वो आपका आगे ज-, जा नहीं पाएगा। अगर हजार साल पहले भी इंसान थे, आज भी इंसान है, हजार साल बाद भी इंसान रहेंगे, तो ये बात हम इसलिए कह पा रहे हैं क्योंकि हम इस रिप्रोडक्शन प्रोसेस को जानते हैं, क्योंकि रिप्रोडक्शन प्रोसेस ही आपका एक ऐसा प्रोसेस है जिससे हमारे लिविंग थिंग्स का जो एग्जिस्टेंस है, अस्तित्व है, ये हमारे धरती पे कंटिन्यू रहता है, आपका बरकरार रहता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट और बहुत ही ज़्यादा आपकी इंपॉर्टेंट कुछ लाइफ प्रोसेस है जिससे हमारा जीवन जो है ये कंटिन्यू हमारे अर्थ पे क्या करता है, चलता है। तो अभी आपको हम चैप्टर का जो नाम है कि लाइफ प्रोसेस, एक्चुअल में लाइफ प्रोसेस क्या होता है इसके बारे में बता रहे हैं कि आपके ऐसे लाइफ प्रोसेस बेसिकली आपके वैसे फंक्शंस को, वैसे प्रोसेस को आपके रिलेट करते हैं जिससे हमारा जीवन चलता है, हमारा जीवन संभव होता है। अब चलिए कुछ और भी बातें कर रहे हैं हम लोग, और बहुत ज़रूरी है ये सारी बातें कि, अ, जो भी आपका लाइफ प्रोसेस है उस सारे लाइफ प्रोसेस को करने के लिए एनर्जी की आवश्यकता होती है। उन सारे लाइफ प्रोसेस को करने के लिए एनर्जी की आवश्यकता होती है। और बाबू वो एनर्जी कहाँ से मिलता है? तो वो एनर्जी आप जो फूड इनटेक करते हो, जो आप फूड लेते हो, वो फूड से आपको क्या मिलता है? एनर्जी मिलता है। उस फूड से आपको एनर्जी, डायरेक्ट कहीं से एनर्जी ही नहीं कि एनर्जी हो रहा है एनर्जी लेके हम खा लिए, एनर्जी नहीं। आप लोग क्या करते हो, फूड इनटेक करते हो, फूड खाते हो। अब ये फूड क्या करता है, अपने आप को इस फॉर्म में ब्रेक करता है कि उस फॉर्म में से क्या निकल सकता है, एनर्जी निकल सकता है। इसीलिए कहा जाता है कि वही फूड खाओ जिससे एनर्जी निकल सके।
थे कि जो
जो, जो भी हमारे बॉडी के अंदर लाइफ प्रोसेस होता है उन सारे लाइफ प्रोसेस को करने के लिए हमारे बॉडी को एनर्जी की आवश्यकता होती है, एनर्जी की नीड होती है। और वो एनर्जी जो है वो आप कहाँ से एक्वायर करते हो, तो जो आप फूड इनटेक करते हो, ठीक है, उस फूड से आपको क्या मिलता है, जिस तरीके का आप फूड ले रहे हो उस फूड से आपको क्या मिलता है, एनर्जी मिलता है। अब फूड से एनर्जी क्यों मिलता है, क्यों आपका फूड से एनर्जी मिलता है, हमको हवा से एनर्जी क्यों नहीं मिल जाता है, कोई और सब्सटेंस से एनर्जी क्यों नहीं मिल जाता है, है ना। तो ये जो आपका फूड है, इस फूड के अंदर कुछ यूजफुल कंपोनेंट्स आपके पाए जाते हैं, कुछ यूजफुल आपके सब्सटेंस पाए जाते हैं, जिस सब्सटेंस के कारण आपको एनर्जी आपके बॉडी को मिलता है या वहां से ही आपका एनर्जी निकलता है। उस यूजफुल कंपोनेंट्स को हम लोग क्या कहते हैं, न्यूट्रिएंट्स कहते हैं। क्या कहते हैं, न्यूट्रिएंट्स कहते हैं। या न्यूट्रिएंट्स के अलावा भी कुछ यूजफुल सब्सटेंस होते हैं जो आपकी बॉडी में अंदर जाके आपके बॉडी में एनर्जी का फॉर्मेशन करते हैं। उसमें आपका रफेज भी आता है, ठीक है, वाटर भी आता है। लेकिन वाटर और रफेज ये दोनों न्यूट्रिएंट तो नहीं है, लेकिन बहुत ज़्यादा इनका इंपॉर्टेंट वैल्यू है आपके बॉडी के अंदर।
तो आपके फूड के अंदर कुछ यूजफुल कंपोनेंट्स पाए जाते हैं जिनको हम न्यूट्रिएंट कहेंगे, और इस न्यूट्रिएंट के होने के चलते वो फूड जब आपके बॉडी के अंदर जाता है तो वहाँ से एनर्जी का फॉर्मेशन करता है, और उसी एनर्जी को लेके हमारे बॉडी के जो भी आपके प्रोसेस हैं वो आपके क्या होते हैं, परफॉर्म होते हैं। हमारे बॉडी के अंदर जो प्रोसेस हैं वो क्या होते हैं, परफॉर्म होते हैं। ऐसी बात नहीं है कि आप जब जगे हो, जब आप कोई काम कर रहे हो, जब आप खेल रहे हो, कूद रहे हो, पढ़ रहे हो, दौड़ रहे हो, भाग रहे हो, है ना, डांस कर रहे हो, तभी आपको एनर्जी की आवश्यकता है। जब आप कुछ भी नहीं कर रहे हो, जब आप सोए हो, तब भी आपको एनर्जी की आवश्यकता है, क्योंकि आपके कुछ बॉडी के प्रोसेस ऐसे हैं जो आपके जन्म से लेके और मृत्यु तक कभी बंद होते ही नहीं है। अगर आपने जन्म ले लिया तो जब तक आपकी मृत्यु नहीं होगी तब तक आपके बॉडी के अंदर वो प्रोसेस होते रहेंगे, चलते रहेंगे। तो उन प्रोसेस को चलाने के लिए तो एनर्जी चाहिए ही, इसीलिए आपके बॉडी के अंदर कम या ज़्यादा मात्रा में हर एक समय आपके बॉडी को एनर्जी की आवश्यकता है। जैसे आप सोए हो, आप सोए हो तो आपका खेलना कूदना बंद है, पढ़ना लिखना बंद है, दौड़ना भागना बंद है, हार्ट बीट बंद है, पल्स रेट बंद है, डाइजेशन बंद है, ये सब चीज कहाँ बंद है आपका? तो हार्ट को बीट करने के लिए, पल्स रेट को चलने के लिए, है ना, इन सब, इन सब चीजों के लिए क्या चाहिए? एनर्जी तो चाहिए ही ना। इसीलिए कहा जाता है कि आपके बॉडी के जितने भी आपके, अ, डिफरेंट डिफरेंट Life Processes हैं, उन सारे Life Processes को एनर्जी की आवश्यकता होती है। और हर एक समय आपके बॉडी को एनर्जी की आवश्यकता है, हर एक समय आपके बॉडी को एनर्जी की आवश्यकता है, और हर एक समय आपकी बॉडी में एनर्जी बनता भी है। रात को खाना खाएँ और खा के सो गए, कोई काम नहीं किए, सो गए, सुबह भूख लग गया, यानी आपका खाना डाइजेस्ट हुआ। खाना डाइजेस्ट हुआ यानी कि मतलब कि आपके बॉडी में एनर्जी का फॉर्मेशन हुआ, क्योंकि खाना डाइजेस्ट होकर डांस नहीं करेगा, खाना डाइजेस्ट होगा तो फिर उसमें से आपका एनर्जी ही बनेगा। तो एनर्जी बना तो एनर्जी का यूटिलाइजेशन हुआ, एनर्जी आप रात में कुछ प्रोसेस हुए जिसको यूटिलाइज किए तो आपको क्या लगा, भूख लगा। तो आपके कुछ ऐसे एग्जाम्पल्स हैं जिससे आप ये समझ सकते हो कि जिस वक्त आप कुछ नहीं कर रहे हो ना बाबू, उस वक्त भी आपको एनर्जी की आवश्यकता है, और इनफैक्ट उस वक्त भी आपकी एनर्जी एक्वायर्ड होती है आपके बॉडी में, यूटिलाइज होती है आपके बॉडी में। कुछ ऐसे प्रोसेस हैं जो उस एनर्जी को एक्वायर आपके यूटिलाइज करते हैं, ठीक है। फिर हम लोग आते हैं कि ये एनर्जी आपका जरूरी है Life Processes के लिए, एनर्जी कहाँ से आता है आपने समझा, ठीक है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और अपने सबसे पहले Life Processes पे चलेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट ये Life Processes है क्योंकि ये सब चीज़ का रीड है। आ, जितने भी Life Processes है अगर ये ना हो तो सब पे इफेक्ट पड़ेगा। तो सबसे पहला आपका ला-, आपका Life Processes है न्यूट्रिशन का, ठीक है। अब न्यूट्रिशन एक आपका होता क्या है, न्यूट्रिशन आपका क्या होता है? तो न्यूट्रिशन बेसिकली आपका एक ऐसा प्रोसेस होता है जिस प्रोसेस से आप फूड इनटेक करते हो और फूड यानी कि न्यूट्रिएंट्स को इनटेक करते हो, वो न्यूट्रिएंट्स आपके बॉडी के अंदर जाता है, वो न्यूट्रिएंट्स में ब्रेकडाउन होता है, यानी उस फूड में ब्रेकडाउन होता है। ब्रेकडाउन होने के बाद वो बहुत ही सिंपल सब्सटेंसेस में कन्वर्ट होता है। उस सिंपल सब्सटेंसेस में से न्यूट्रिएंट को एब्जॉर्ब किया जाता है और एब्जॉर्ब करने के बाद उस न्यूट्रिएंट में से एनर्जी का फॉर्मेशन किया जाता है and this entire process is called nutrition. इस कंप्लीट प्रोसेस को हम क्या कहेंगे? न्यूट्रिशन कहेंगे। यानी कि फूड को इनटेक करना, फूड को इनटेक करना, फिर उस फूड को ब्रेक करना, ब्रेक करने के बाद न्यूट्रिएंट को एब्जॉर्ब करना, उसमें से न्यूट्रिएंट को क्या करना, एब्जॉर्ब करना, फिर उस न्यूट्रिएंट में से एनर्जी का फॉर्मेशन करना, फिर उस न्यूट्रिएंट में से एनर्जी का फॉर्मेशन करना। This entire process is called nutrition. इस कंप्लीट प्रोसेस को, इस कंप्लीट प्रोसेस को हम लोग क्या बोलेंगे? इस कंप्लीट प्रोसेस को हम लोग न्यूट्रिशन बोलेंगे। यानी कि न्यूट्रिशन आपका एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें लिविंग ऑर्गेनिज्म अपने फूड को इंटेक करते हैं, फिर उसको अपने बॉडी में ला जाके उसको ब्रेक करते हैं, डाइजेस्ट करते हैं, उसमें से न्यूट्रिएंट को एब्जॉर्ब करते हैं और देन उस एब्जॉर्ब्ड न्यूट्रिएंट में से एनर्जी का फॉर्मेशन करके अपने डिफरेंट डिफरेंट बॉडी के पार्ट्स में उस एनर्जी को यूटिलाइज करते हैं, कंज्यूम करते हैं and this entire process is called nutrition. इस कंप्लीट प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं? न्यूट्रिशन कहते हैं। अब ये न्यूट्रिशन जो है ऐसी बात नहीं है कि सिर्फ किसी पर्टिकुलर, अ, लिविंग थिंग्स में ही होता है। ये न्यूट्रिशन जो है ये आपके सभी लिविंग थिंग्स में होते हैं। इनफैक्ट ये न्यूट्रिशन आपके प्लांट में भी होते हैं और ये न्यूट्रिशन जो है आपके एनिमल्स के अंदर भी होते हैं। ये न्यूट्रिशन जो है आप प्लांट में भी होता है और एनिमल्स के अंदर भी होता है। लेकिन ये न्यूट्रिशन का जो प्रोसेस है या हमारे लिविंग थिंग्स के अंदर हमारे जितने भी आपके अलग-अलग, अ, प्रॉपर्टीज के अलग-अलग कैरेक्टर्स के हमारे लिविंग थिंग्स हैं, उन सभी का ये न्यूट्रिशन को इंटेक करने का या न्यूट्रिशन प्रोसेस को करने का जो तरीका है, जो वेज है, जो मेथड है, वो अलग-अलग है। वो मेथड क्या है? अलग-अलग है। तो, अ, उतने सारे अलग-अलग मेथड्स पे तो हम नहीं जाएंगे, लेकिन मेनली कैटेगराइज हम दो तरीके से करेंगे कि हमारे डिफ-, जितने भी हमारे अर्थ पे ये लिविंग थिंग्स हैं वो दो तरीके से अपने न्यूट्रिशन को परफॉर्म करते हैं। पहला तरीका होगा अपना ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन या ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन, और दूसरा आपका जो मोड होगा न्यूट्रिशन का वो होगा हेटेरोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन। सबसे पहला तरीका है आपके न्यूट्रिशन को होने का, या कुछ लिविंग थिंग्स अपने ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन से अपने न्यूट्रिशन को परफॉर्म करते हैं, कंप्लीट करते हैं, और कुछ living things heterotrophic mode of nutrition से अपने न्यूट्रिशन को क्या करते हैं, कंप्लीट करते हैं। तो सबसे पहले अब हम बात करेंगे इस न्यूट्रिशन के कुछ एग्जाम्पल्स को देखते हुए हम बात करेंगे अपने ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन पे। तो पहले देख लेते हैं कि आपके न्यूट्रिशन में, आ, क्या-क्या जानना था। तो जो आपको न्यूट्रिशन के बारे में हम बताए हैं, कि न्यूट्रिशन आपका एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें आपके न्यूट्रिएंट्स को इनटेक किया जाता है और इनटेक करने के बाद फिर उसको डाइजेस्ट करके, एब्जॉर्ब करके और उसको एनर्जी का फॉर्मेशन करके उस एनर्जी को यूटिलाइज किया जाता है। This entire process is called nutrition. इस कंप्लीट प्रोसेस को हम न्यूट्रिशन कहेंगे। अब बार बार हम एक बात बोल रहे हैं कि आपके, आप जो फूड इंटेक करते हो उस फूड में कुछ यूजफुल कंपोनेंट्स पाए जाते हैं जिसको हम लोग बोलते हैं न्यूट्रिएंट। अब ये न्यूट्रिएंट्स कौन कौन से होते हैं वैसे तो आप लोग को याद होगा, ठीक है, आ, तो हम एक बार रिवाइज भी करा देते हैं। ये न्यूट्रिएंट्स में सबसे पहले और सबसे ज़्यादा ज़रूरत वाला जो हमारे बॉडी में है वो है कार्बोहाइड्रेट, सही था, कार्बोहाइड्रेट। दूसरा आपका न्यूट्रिएंट है विटामिन, तीसरा आपका न्यूट्रिएंट होगा प्रोटीन, चौथा होगा आपका फैट्स, पांचवा हो जाएगा मिनरल्स। ये पांच तरह के आपके बॉडी में क्या पाए जाते हैं, आपके फूड में क्या पाए जाते हैं, न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं। और यही न्यूट्रिएंट्स आपके बॉडी के अंदर जाके ब्रेक होंगे, टूटेंगे और टूटने के बाद उसमें से क्या निकलेगा, आपका एनर्जी का फॉर्मेशन होगा, ठीक है। चलिए अब हम लोग अपने मोड ऑफ न्यूट्रिशन में, मोड ऑफ न्यूट्रिशन को पढ़ें कि हमारे इस अर्थ पे जो डिफरेंट डिफरेंट वैरायटीज के हमारे लिविंग थिंग्स हैं वो डिफरेंट तरीके से, डिफरेंट वेज से, डिफरेंट मोड से अपने न्यूट्रिशन को परफॉर्म करते हैं। तो कौन ऑर्गेनिजम्स किस तरीके से अपने न्यूट्रिशन को परफॉर्म कर रहा है, इसके बेसिस पे हम अपने न्यूट्रिशन को दो तरीके में, दो टाइप में, दो मोड में बांट दिए हैं। सबसे पहला मोड आपका कहलाएगा ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन और दूसरा कहलाएगा हेटेरोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन। सबसे पहला ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन और दूसरा हो गया हेटेरोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन। तो अब हम लोग बात करेंगे अपने ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन पे, ठीक है। हम लोग का आज का चर्चा अब रहेगा ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन। देखो नाम है ऑटो, फिर है ट्रॉफिक। नाम को पहले समझो, नाम को। ऑटो का मतलब होता है सेल्फ, वो ऑटो नहीं जो रोड पे चलता है या चलाया जाता है, ठीक है, वो ऑटो मत समझना। ऑटो का मतलब क्या होता है, सेल्फ। ट्रॉफिक का मतलब होता है फीडिंग। ट्रॉफिक का मतलब क्या होता है, फीडिंग, यानी कि, यानी फीडिंग का मतलब कि ऑब्टेनिंग फूड, फूड को ऑब्टेन करना, प्राप्त करना, ठीक है, लेना, खाना, जो भी आप समझो। यानी कि वैसे लिविंग ऑर्गेनिजम्स जो अपना खुद, खु, अपना फूड जो है खुद प्रिपेयर करते हों, अपना फूड जो है खुद प्रिपेयर करते हों, तो उस तरह के लिविंग ऑर्गेनिज्म के द्वारा जो न्यूट्रिशन किया जाएगा उस न्यूट्रिशन को हम लोग क्या बोलेंगे, ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन। यानी कि एक ऐसा न्यूट्रिशन जिसमें हमारे जो भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स होंगे वो अपना खुद फूड जो है वो खुद प्रिपेयर करेंगे। अब वो फूड जो प्रिपेयर करेंगे वो कुछ आपके यूजफुल सब्सटेंसेस के हेल्प से करेंगे, कुछ इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस के हेल्प से करेंगे, ठीक है, और उसको हम लोग क्या बोलेंगे, ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन। और इस ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन को करने वाले जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स होंगे उनको हम लोग ऑटोट्रॉफ्स बोलेंगे। क्या बोलेंगे? ऑटोट्रॉफ्स। ये इस पूरे इस कंबाइंड प्रोसेस को हम लोग क्या बोलेंगे? ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन, और उस ऑर्गेनिजम्स को हम लोग क्या बोलेंगे? ऑटोट्रॉफ्स बोलेंगे। अब ये ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन का सबसे बेस्ट एग्जांपल कौन है? तो ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन का सबसे बेस्ट और सबसे ज्यादा सबसे कॉमन एग्जांपल जो होगा वो हमारे ग्रीन प्लांट्स होंगे, ठीक है। और ग्रीन प्लांट्स के अलावा कुछ हमारे ऑटोट्रॉफिक बैक्टीरिया भी होते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा ऑटोट्रॉफिक के बारे में हम लोग अपने ग्रीन प्लांट्स में ही पढ़ते हैं। तो हमारे ग्रीन प्लांट्स जो है ये आपके ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन को करने वाले लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं, इसीलिए हम लोग ग्रीन प्लांट्स को ऑटोट्रॉफ्स के नाम से भी जानते हैं। अब ये ग्रीन प्लांट्स अपने ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन को क्यों कैसे करते हैं? क्योंकि ये ग्रीन प्लांट्स के पास ये एबिलिटी होती है कि अपना फूड जो है ये खुद प्रिपेयर कर सकें। अपना फूड ये खुद प्रिपेयर करेंगे तो उस प्रोसेस का क्या नाम होगा, ठीक है, तो बच्चा बच्चा जानता है कि उस प्रोसेस का नाम होगा फोटोसिंथेसिस। फोटोसिंथेसिस वो प्रोसेस होगा जिस प्रोसेस को करके ये ग्रीन प्लांट्स अपना फूड जो है वो खुद प्रिपेयर करेंगे। <clears throat> अब ये जो प्रोसेस होता है आपका फोटोसिंथेसिस का, इसमें कुछ आपके इनऑर्गेनिक मटेरियल्स जो हैं वो आपके यूज़ होते हैं, और फिर उस, आ, उसको यूज़ करने के बाद ये सब्सटेंस जो है अपने फूड का क्या करता है, प्रिपरेशन करता है। तो मान लीजिए कि कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है, ये प्लांट क्या करेगा, कार्बन डाइऑक्साइड वाटर, ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड को वाटर के साथ मिक्स करके और सनलाइट को एनर्जी, सनलाइट से एनर्जी लेके, ठीक है, सन से एनर्जी लेके, सन से एनर्जी लेके और ये फूड का प्रिपरेशन करेगा। और ये फूड जो प्रिपेयर करेगा वो किस फॉर्म में करेगा, ग्लूकोज के फॉर्म में। किस में करेगा, ग्लूकोज के फॉर्म में करेगा। और आपका ऑक्सीजन जो है ये गैस, गैस के फॉर्म में हमारे बाई प्रोडक्ट के रूप में बाहर निकल जाएंगे। इस प्रोसेस को हम लोग क्या बोलेंगे, इसी प्रोसेस को हम लोग बोलेंगे फोटोसिंथेसिस। इस प्रोसेस को हम लोग क्या बोलेंगे, फोटोसिंथेसिस के नाम से जानेंगे। अभी, अभी बस ये समझो कि आपको हम फोटोसिंथेसिस का शब्द बताएं, वर्ड बताएं कि एक्चुअल में फोटोसिंथेसिस क्या होता है। अभी आपको टोटल एक क्लास, एक पूरा का पूरा हम एक पार्ट लेंगे सिर्फ फोटोसिंथेसिस पढ़ाने में। फोटोसिंथेसिस के बारे में बताएंगे कि फोटोसिंथेसिस के लिए कंडीशन क्या होंगे, उसके लिए साइट क्या होगा, जगह कैसा होगा, फोटोसिंथेसिस कहाँ हो सकता है, कहाँ नहीं हो सकता है, और जहाँ हो सकता है वहाँ क्यों हो रहा है, जहाँ नहीं हो रहा है वहाँ क्यों नहीं हो रहा है। बहुत कुछ अपने इस फोटोसिंथेसिस के बारे में पढ़ेंगे। अभी बस इतना जानो कि हमारे ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन, जिसके बेस्ट एग्जांपल हमारा ग्रीन प्लांट है, तो ग्रीन प्लांट अपना फूड जो है खुद प्रिपेयर करता है एक प्रोसेस के हेल्प से, जिस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं फोटोसिंथेसिस। और उस प्रोसेस में कुछ इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस जैसे कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर, सनलाइट के प्रेजेंस में क्या होते हैं, कंबाइन होते हैं। कंबाइन होने के बाद ये ग्लूकोज और अपने ग्लूकोज को, ग्लूकोज का फॉर्मेशन करते हैं फूड के फॉर्म में, और ऑक्सीजन को बाई प्रोडक्ट के रूप में क्या करते हैं, बाहर निकालते हैं। ठीक है, इस फोटोसिंथेसिस के बारे में हम लोग बहुत कुछ आगे पढ़ेंगे। अब हम लोग बात करते हैं अपने नेक्स्ट मोड ऑफ न्यूट्रिशन, जो कि आपका होगा हेटेरोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन। ठीक है, अब हेटेरोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन आपका एक ऐसा न्यूट्रिशन है जिसमें जो हमारे ऑर्गेनिजम्स होंगे ये अपना फूड जो है वो खुद प्रिपेयर नहीं करेंगे। ये अपना फूड खुद प्रिपेयर ना करके ये अपने फूड के लिए क्या करेंगे, किसी दूसरे पे डिपेंड करेंगे, और किसी दूसरे पे डिपेंड होकर जो दूसरा अपना फूड बनाएगा उसी में से ये, अ, फूड को क्या करेंगे, एब्जॉर्ब करेंगे, फूड को उसमें से क्या करेंगे, इनटेक करेंगे। तो जो ऐसे ऑर्गेनिजम्स जिनके पास अपना फूड बनाने की एबिलिटी नहीं होती है या वो अपने इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस के हेल्प से अपना फूड खुद प्रिपेयर नहीं करते हैं, वो दूसरे के ऊपर अपने फूड के लिए डिपेंड होते हैं। तो उन ऑर्गेनिजम्स के न्यूट्रिशन को या उन ऑर्गेनिजम्स के मोड ऑफ न्यूट्रिशन को हम लोग हेटेरोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन कहते हैं, और उन ऑर्गेनिजम्स को सिंपल हम लोग हेटेरोट्रॉफ्स बोलेंगे। क्या बोलेंगे, हेटेरोट्रॉफ्स। ठीक है, अब देखिए बहुत सारे बैक्टीरिया और फंगी जो हैं ये हमारे हेटेरोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन को परफॉर्म करते हैं। ठीक है, अब हेटेरोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन में हम लोग इंसान भी हैं, इंसान भी हेटेरोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन में ही आएगा। इनफैक्ट जितने भी एनिमल्स हैं, ठीक है, कुछ बैक्टीरिया ये भी हेटेरोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन में आएंगे। इनफैक्ट कुछ प्लांट भी हैं जो कि आपके हेटेरोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन में आएंगे, लेकिन वो प्लांट का नेचर कैसा होगा, वो ग्रीन प्लांट नहीं होंगे। ठीक है, तो अभी आप लोग सिर्फ इतना जाने कि ये जो आपका वर्ड है कि हेटेरोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन ये क्या होता है। तो हेटेरोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन आपका एक ऐसा न्यूट्रिशन जिसमें आए हुए ऑर्गेनिजम्स कभी भी अपना फूड खुद प्रिपेयर ना करते हो, हाँ वो दूसरे के ऊपर अपने फूड को प्रिपेयर, दूसरे के ऊपर अपने फूड के लिए डिपेंड होंगे। अब हेटेरोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन आपके एनिमल्स में भी होते हैं और प्लांट्स में भी होते हैं। प्लांट्स में जो हेटेरोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन होंगे इसके बारे में आप लोग पढ़ चुके हैं, फिर आपको हम रिवाइज कराएंगे, सेकंड पार्ट में आपको रिवाइज करा देंगे। और एनिमल्स में भी जो हेटेरोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन होते हैं उसके बारे में आपको बताएंगे। ठीक है, तो आज ये जो पार्ट है हमारा पार्ट वन, इसको हम लोग यहीं तक रखते हैं। और समझिए, एक तरह समझिए तो अभी आपको हम आपकी इस चैप्टर को स्टार्ट भी नहीं किए हैं, अभी इस चैप्टर के लिए जो बेसिक चीज़ है वो सब आपको हम बता रहे हैं। ठीक है, अभी हम चैप्टर हमारा स्टार्ट होगा बेसिकली न्यूट्रिशन जब इन प्लांट्स स्टार्ट करेंगे या न्यूट्रिशन इन एनिमल स्टार्ट करेंगे, वहाँ से आपका चैप्टर जो है वो स्टार्ट होगा। ये सब हमारे चैप्टर का अभी आपको हम क्या बता रहे हैं, बेसिक बता रहे हैं। पार्ट वन भी बेसिक था, पार्ट टू भी आपका इस चैप्टर को पढ़ने के लिए जो बेसिक चीज़ आपको जानना है, पार्ट टू में भी हम लोग, हम लोग बेसिक चीज़ें के बारे में ही समझेंगे। ठीक है, तो आज हम लोग ये पार्ट वन को यहीं पे रख, अ, समाप्त करते हैं, यहीं पे ख़त्म करते हैं और मिलते हैं आपसे बहुत जल्द पार्ट टू में। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।